नीतीश जी का कोई भविष्य नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी अब अपना दरवाजा बंद कर चुकी है।
नमस्कार, कैपिटल TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। अमित शाह के करीबी मंत्री ने एक बड़ा दावा किया है। जहां उन्होंने बता दिया है कि नीतीश कुमार का अब अगला कदम क्या होगा। दरअसल आपको बता दें कि जब से ललन सिंह ने जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया है, उसके बाद से बिहार ही नहीं बल्कि देश की राजनीति में काफी गहमा-गहमी है। कई तरह की अटकलें लगाई जा रही है। एक तरफ यह चर्चा हो रही है कि बिहार की राजनीति में बहुत बड़ा बदलाव जल्द देखने को मिल सकता है, बिहार की राजनीति में सरकार बदल सकती है और जल्द ही उप मुख्यमंत्री जो है अभी यानी कि तेजस्वी यादव वह सीएम भी बन सकते हैं। तो इस तरह की चर्चा तो एक तरफ चली रही है, वहीं दूसरी तरफ ऐसा भी कयास लगाया जा रहा है कि नीतीश कुमार फिर से एक बार पलटी मार सकते हैं और वह NDA का दामन थाम सकते हैं। इन्हीं सारे चर्चाओं के बीच तरह तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। कुछ लोगों का यह कहना है कि भाजपा यह कह रही है कि एक ही शर्त पर नीतीश कुमार के साथ गठबंधन अब हो सकता है अगर नीतीश कुमार सीएम की कुर्सी छोड़ देते हैं तो। लेकिन आपको बता दें कि फिलहाल जो बयान आया है बीजेपी की तरफ से वह बहुत ही बड़ा है। दरअसल नित्यानंद राय ने एक बड़ी बात कह दी है और उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार अब कभी भी NDA में वापसी नहीं कर सकते क्योंकि उनका जनाधार है ही नहीं। साथ ही उन्होंने इस बात का भी दावा किया है कि 2025 के चुनाव में भाजपा 40 में से 40 सीट जीतेगी और महागठबंधन के लोगों का खाता भी नहीं खुलेगा। इतना ही नहीं, उन्होंने लालू प्रसाद यादव पर भी जमकर निशाना साधा है। तो एक बार आप खुद सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं नित्यानंद राय।
नीतीश जी का कोई भविष्य नहीं है। लालू जी के जनाधार में भी काफी कमी आई है, इसलिए कि बिहार के नौजवानों को भी विकास चाहिए, महिलाओं को भी न्याय चाहिए, किसानों को भी न्याय चाहिए, मजदूरों को न्याय चाहिए। तो आज जो माननीय प्रधानमंत्री जी की गरीब कल्याण और विकास की योजनाएं जो चल रही है, उससे बिहार में गरीबी मिट रही है। बिहार के मन में विश्वास है कि प्रधानमंत्री हैं तो हमारा भविष्य सुधर रहा है और आगे भी उज्जवल होगा।
बिहार की मौजूदा सरकार को कैसे देखते हैं?
आना चाहे तो लेंगे।
क्या सरकार गिरने की कोई संभावना आप लोगों को नजर आ रही है सर? लालू
वो तो उनसे पूछिए, समझे ना।
क्या
इतना जरूर है कि 2025 में भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत से NDA के साथ सरकार बनेगी।
नीतीश कुमार आना चाहे तो आप लोग स्वागत करेंगे, क्योंकि कई तरह की चीजें निकलकर सामने आ रही है।
देखिए, अब नीतीश कुमार जी के लिए बचा ही क्या है, और बिहार में नीतीश कुमार जी के लिए भारतीय जनता पार्टी में कोई अब
ठीक है सर।
इधर सर।
आने की उम्मीद भी अगर उनको है तो भारतीय जनता पार्टी अब अपना दरवाजा बंद कर चुकी है। NDA जो हमारे साथ है, मजबूती के साथ हम उनके साथ लड़ेंगे और 40 की 40 सीट जीतेंगे।
केसी त्यागी ने कहा है कोई दुश्मनी नहीं होती है राजनीति में, ये एक बड़ा बयान था जेडीयू की ओर से।
दुश्मनी में व्यक्तिगत दुश्मनी निश्चित नहीं होती है, लेकिन राजनीति में पक्ष और विपक्ष तो होता है। विपक्ष का जनाधार बिल्कुल यहाँ समाप्त हो चुका है और भारतीय जनता पार्टी NDA का जनाधार बहुत बढ़ा है।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा है नित्यानंद राय ने। उनका साफ तौर से कहना है, जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा कि राजनीति में कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं होती है, तो इसका जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि नहीं, पर्सनल दुश्मनी तो नहीं होती, लेकिन पक्ष और विपक्ष जरूर होता है, और जब विपक्ष के पास कोई जनाधार नहीं हो तो फिर उसके साथ मेल मिलाप करने का कोई मतलब नहीं है। तो आपको क्या लगता है, क्या वाकई में नित्यानंद राय जो बात कह रहे हैं वह पार्टी के बिहाफ में कह रहे हैं, और क्या आने वाले समय में उनकी बात सच होगी? क्या वाकई में भाजपा के साथ नीतीश कुमार नहीं जाएंगे, या फिर अगर नीतीश कुमार की तरफ से कोशिश की जाती है तो क्या भाजपा इस प्रस्ताव को इनकार करेगी? आपको क्या लगता है? आप अपने विचारों को हमारे साथ शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे कैपिटल TV Bihar. धन्यवाद।